sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। panchami vibhakti का हम अध्ययन कर रहे हैं, तो एक सूत्र ले लेते हैं, फिर हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। panchami vibhakti, ठीक है, इसमें एक सूत्र है। आज मैं दो सूत्रों के बारे में समझाने का प्रयास करूंगा और लगभग सूत्र बड़े ही सरल हैं। तो इसमें पहला है परा जेर सोढ़ा, ठीक है, पराजेर सोढ़ा बहुत ही सरल है, बस इसमें याद रखना है परा जी असोढ़ा, ठीक है, परा है इसमें उपसर्ग। मैं एक एक शब्द को लिखता चलता हूं क्योंकि ये सूत्रों की व्याख्या ठीक हो जाए। धातु असहनीय है ना, जिसे सहा ना जा सके, जिसे सहा ना जा सके, असहनीय हो, उसकी क्या हो जाती है, हाँ लिख दूं मैं, उसकी अपादान संज्ञा होती है। तीन शब्द हैं, बहुत ही सरल हैं। परा जी, जी धातु जो है परा उपसर्ग के योग में होनी ही चाहिए, ये पहली शर्त है। असहनीय होना चाहिए, कोई भी ऐसी चीज जिससे लोग असहनीय हो जाए, जिसको सहा ना जा सके, उसकी अपादान संज्ञा हो जाती है। अब इसका एक उदाहरण लेंगे, पराजेर सोढ़ा, याद रखना, परा उपसर्ग जी धातु असहनीय हो उसकी, यानी जो असहनीय उसकी अपादान संज्ञा होगी। अपादान संज्ञा होने से अपादान पंचमी से इसमें पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। जैसे उदाहरण देखते हैं, पढ़ाई से ऊब गया। अक्सर देखा जाता है कि जो पढ़ाई होती है बहुत ही दिक्कत पैदा करती है और उससे ऊब जाते हैं। ऊब याद रखना जब ही होती है, कहते ना कि आज तो हम बोर हो रहे हैं, संस्कृत इंग्लिश में बोलते हैं बोर होना। इसमें ऊबना का तात्पर्य है जब कोई चीज असहनीय हो जाए जिसको सहा ना जा सके और फिर भी वो कहीं ना कहीं रहे, तो उसमें असहनीय जो होती है उसमें पंचमी का प्रयोग कर लिया जाता है, उसकी अपादान संज्ञा तो हो जाती है। पढ़ाई क्या है यहाँ? पढ़ाई करना भी है, लेकिन पढ़ाई क्या हो गई है? असहनीय हो गई है किसी के लिए, ऊब हो रही है उससे, अब उस पर सहन नहीं होती, उसको पढ़ाई करना ठीक नहीं लग रहा, फिर भी उसको पढ़ाई करनी पड़ रही है, तो यहाँ असहनीय शब्द का प्रयोग इसलिए किया गया है। ऊबना किससे? पढ़ाई से। अब हमें पता चल गया पढ़ाई ऊब से ऊब हो रही है, अर्थात पढ़ाई असहनीय हो गई, तो पढ़ाई की क्या हो जाएगी? अपादान संज्ञा हो जाएगी, और अपादान संज्ञा होते ही अपादान पंचमी से पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा, तो क्या आ जाएगा? अध्ययनात् पराजयते। याद रखना ये परा और जी योग रहेगा इसका, बिना इसके योग में प्रयोग नहीं कर सकते हम जी धातु को, ठीक है, नहीं तो फिर पंचमी का प्रयोग नहीं होगा। अध्ययनात् पराजते अर्थात अध्ययन उसके लिए असहनीय हो गया। मैं इसके एक दो उदाहरण दूंगा तो और बातें साफ होती चली जाएंगी, उम्मीद है ये आपको सही से समझ में आ गया होगा। चलिए उदाहरण देखते हैं एक दो और। अगला उदाहरण देखते हैं क्या आएगा, देखिए दूसरा। घर के धंधों से मैं तो हार जाती हूं। ठीक है, अब यहाँ थोड़ी बात समझने के लिए है, हारना जो प्रयोग किया गया है यहाँ कार्य से या धंधों से युद्ध नहीं हो रहा है, कोई हार गया। हारने से तात्पर्य है कि काम जो है, गृह के जो कार्य होते हैं वो लगभग रोजाना के होते हैं, जिसके कारण कोई महिला बोल रही है कि मैं तो घर के धंधों से हार जाती हूँ, अर्थात घर के जो धंधे हैं, जो कार्य हैं, वो असहनीय हैं, वो सहन नहीं करने योग्य हैं, तो सहन नहीं किया जा सकते, इस तरह से ये बता रहे हैं। तो अब यहाँ हारना किससे है? असहन, असहनीय कौन है? घर के धंधे, ठीक है ना, पूरा है ये, हालांकि इसमें षष्ठी का प्रयोग कर सकते हैं लेकिन हम पूरा ही इसमें प्रयोग करेंगे। घर के धंधों से, तो धंधों से क्या हो जाएगी? अपादान संज्ञा हो जाएगी और उसकी अपादान पंचमी से पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो गृह कार्येभ्यः क्या आ जाएगा? पराजय खलु अहम, है ना। तो पराजय, परा और जी दोनों उपसर्ग का प्रयोग किया जा रहा है इसमें और धातु का दोनों साथ साथ हैं। ऐसे ही गृह कार्यभ्यः, गृह कार्य में पंचमी का प्रयोग कर लिया गया है। बहुत सरल है, इसमें ज्यादा मुझे समझाने की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सीधा सीधा है। धातु का प्रयोग करिए, ढूंढिए किससे कौन असहनीय है, कौन वस्तु है, कौन पदार्थ है जिससे जिसे सहना जा सकता है, उसमें अपादान संज्ञा हो जाएगी और अपादान पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो एक उदाहरण और दूंगा मैं इसका, फिर हम दूसरे सूत्र पर चलेंगे। वह सर्दी सहन नहीं करता है, ठीक है, वह सर्दी सहन नहीं करता है। अब यहां पर सहन नहीं करना सीधा आ रहा है, तो इसमें तो बिल्कुल भी दिमाग लगाने की आवश्यकता ही नहीं है, सोचने की, विचार करने की बिल्कुल जरूरत ही नहीं है। सहन करना, सहन नहीं हो रहा है, क्या सहन नहीं हो रही है? सर्दी सहन नहीं हो रही। सर्दी को दो तरह से लिख सकते हैं, इसमें भी हो जाता है, ठीक है। तो सर्दी सहन नहीं हो रही तो सर्दी क्या हो गई यहां? सर्दी की अपादान संज्ञा हो गई। तो अपादान संज्ञा से हम जानते हैं पंचमी का प्रयोग कर लिया जाता है। तो सह शैत्यात पराजयते, सह शैत्यात पराजयते, ठीक है। तो हम ये हमने तीन जो उदाहरण देखे उससे पूरी बातें इसमें समझ में आ गई होंगी, दो से तीन थे। अब हम अगले सूत्र पर चलते हैं। सूत्र देखते हैं हम अगला, वारणार्थानाम ईप्सितः, ठीक है। वारण, अर्थानाम का वही मतलब होता है अर्थ के योग में। ईप्सिता, ईप्सित, इच्छित वस्तु है ना। वारण का मतलब होता है हटाना या रोकना भी प्रयोग कर सकते हैं इसमें। हटाना, रोकना, भगा देना, इससे संबंधित जितने भी चीजें हैं वो वारण के अर्थ में ही प्रयोग किए जाएंगे। ईप्सित का मतलब होता है इच्छित, वारणा, वारण या हटाना या रोकना अर्थ वाली धातुओं के योग में। अर्थ का मतलब क्या होता है? अर्थ वाली धातुओं के योग में जो भी धातु हैं जो हटाने से, रोकने से प्रयोग की जाती हैं, उनके योग में इच्छित वस्तु, जो इच्छित वस्तु है उससे किसी को हटाया जाता है, रोका जाता है, तो उसकी इच्छित वस्तु की क्या हो जाती है? अपादान संज्ञा हो जाती है। ठीक है ना, इच्छित वस्तु की क्या हो जाएगी? अपादान संज्ञा। हम्म, वारणार्थानाम ईप्सितः। हमने एक द्वितीय विभक्ति में एक सूत्र पढ़ा था, कर्तुः रीप्सिततम, एक सूत्र पढ़ा था, और तथा युक्तम चानिश्चितम, ये दूसरा सूत्र पढ़ा था। ये दोनों ही सूत्रों की प्रक्रिया इसमें भी लागू होगी। ईप्सित मतलब इच्छित और अनिप्सित मतलब अनिच्छित, इन दोनों से ही, दोनों की ही क्या हो जाती है? अपादान संज्ञा हो जाती है। अर्थात इस सूत्र को मैं लास्ट में बताऊंगा, इसका अंतिम में जो निष्कर्ष निकलता है ये निकलता है कि जिस वस्तु से हटाया जाए, हटाने मात्र से क्या हो जाती है, उसकी, उस पदार्थ की, उस वस्तु की अपादान संज्ञा हो जाती है हटाने मात्र से, चाहे वो इच्छित हो अथवा ना हो। ठीक है, तो हम इसके उदाहरण लेंगे तो बात साफ होती चली जाएंगी। एक उदाहरण ले लेते हैं। देखिए, जौ से गौ को हटाता है, जौ से गौ को हटाता है, तो हटाना जो मिल गया हमें, अब प्रश्न करना है कि किससे हटाता है, है ना। तो किससे हटा रहे हैं? जौ से हटा रहे हैं। किससे हटाया जा रहा है? जौ से हटाया जा रहा है। तो गाय के लिए इच्छित क्या हो गया? जौ। किसी के खेत में गाय घुस गई होगी तो उसने गाय को हटा दिया वहां से कि गाय नुकसान करेगी। तो जौ बहुत पुराने से चली आ रही है कि जौ का ही प्रयोग, तो गेहूं भी है, बहुत सारी चीजें हैं। तो उन जब भी किसी चीज से कोई हटाई जाए तो हटाने मात्र से जिस वस्तु से हटाया जाए उसमें अपादान संज्ञा हो जाती है। तो जौ की क्या हो जाएगी यहाँ? अपादान संज्ञा हो जाएगी, प्रयोग हो जाएगा ये यवेभ्यः गाम वारयति, है ना। जौ से गौ को हटाता है, यहां पर panchami vibhakti का प्रयोग कर लिया गया क्योंकि जौ की अपादान संज्ञा हो गई है। उम्मीद है ये थोड़ी सी बात समझ में आ गई होगी। ये दोनों सूत्र बहुत ही सरल हैं, तो मैं इसके एक दो उदाहरण दूंगा, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले उदाहरण पर।
दूध से बिल्ली को भगा दे, है ना। अब देखिए, दूध से बिल्ली को भगा दे, यहां भगाना, रोकना, हटाना, मैंने बताया था ना एक ही चीज है ये सब, ठीक है। उसको रोको ही, रोका ही जा रहा है, भगा करके भी उसे दूध नहीं पीने दिया जा रहा है, अर्थात दूध उसका इच्छित है और दूध से उसको भगाया जा रहा है, तो रोकना हो गया एक तरह से। तो भगा दे किससे रोकना है? दूध से। तो दूध में कौन सी संज्ञा हो गई? अपादान संज्ञा हो गई, और अपादान पंचमी से इसमें पंचमी विभक्ति का प्रयोग हो जाएगा। क्या बनेगा? दुग्धात मार्जारीम वारय, दुग्धात मार्जारीम वारय। बिल्कुल सीधा प्रयोग है, एक प्रतिशत भी अगर समस्या नहीं होगी। हमको क्या ढूंढना है? पहले वारण यानी हटाना शब्द को ढूंढना है, रोकना और हटाना शब्द ढूंढना है, फिर ढूंढना किससे हटाया जा रहा है, किससे रोका जा रहा है, किससे भगाया जा रहा है। जिस पदार्थ से हटाना, रोकना, भगाना हो उस पदार्थ की अपादान संज्ञा हो जाएगी वारणा अर्थानाम ईप्सितः सूत्र से, और अपादान पंचमी से उसमें पंचमी का प्रयोग हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला एक दो उदाहरण देख लेते हैं। राष्ट्र की भूमि से देश द्रोहियों को हटाएंगे, ठीक है, तो हटाएंगे, हटाएंगे, ठीक है। अब देखिए किससे हटाएंगे, ये मुख्य चीज है। तो राष्ट्र की भूमि से हटाएंगे, है ना। हटाना किससे है, रोकना किससे है? राष्ट्र की भूमि से। किसको? वो मुख्य उद्देश्य नहीं है हमारा, हमारा उद्देश्य है अपादान संज्ञा ढूंढना। तो अपादान संज्ञा इसकी राष्ट्र की भूमि की अपादान संज्ञा हो जाएगी और पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाए। जिसको हटाया जाएगा वो कर्म है ही है, ठीक है। हटाएंगे कौन? हम लोग हटाएंगे तो हम कर्ता हो गए, जिसको हटाएंगे वो देशद्रोही हो गए, वो कर्म हो गए, जिससे हटाएंगे वो अपादान संज्ञा हो गई, ठीक है। हटाएंगे क्रिया हो ही गई। तो राष्ट्र की भूमि तो क्या बन जाएगा? राष्ट्रभूमि देशद्रोहियों को, तो देश द्रोहिणाः वारयिष्यामः, राष्ट्र की भूमि से देशद्रोहियों को हटाएंगे। अब देखिए देशद्रोहियों को इच्छित क्या है, राष्ट्र की भूमि इच्छित है, उनके लिए तो इच्छित ही होगी, जैसा भी है इसमें, ठीक है। कुल मिला के राष्ट्र की जो भूमि है उससे हटा रहे हैं, चाहे इच्छित हो या ना हो, हमें उससे कोई मतलब नहीं है, हमें तो केवल हटाना है। तो हटाना शब्द देखना है, कहां से हटाया जा रहा है, भूमि से हटाया जा रहा है, तो उसकी अपादान संज्ञा हो जाएगी और अपादान पंचमी से पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। अब हम कुछ उदाहरण देखेंगे जो इच्छित नहीं है, जो ईप्सित नहीं है, फिर भी उनमें पंचमी का प्रयोग किया गया है। बालक को सांप से हटाता है। अब यहां कोई बच्चा है, बच्चा सांप की तरफ लपक रहा है, दौड़ रहा है सांप को पकड़ने के लिए, तो उससे हटाया जा रहा है। अब यहां देखना है हटाया किससे जा रहा है, सांप से। मुख्य क्या है हमारा, सांप है। बच्चे जो होते हैं अबोध होते हैं और बच्चों के लिए कोई भी वस्तु वो उसके विषय में जानते नहीं है, उनको तो बस चाहिए और उसका फिर क्या प्रयोग करते हैं, वो अपने मुख में रखते हैं बस। तो बच्चा सांप की तरफ दौड़ा तो बच्चे को सांप से हटाया है, तो सांप जिससे हटाया जाए, अब यहाँ इच्छित नहीं है, ईप्सित नहीं है बच्चे के लिए, लेकिन फिर भी हटाने के अर्थ में सांप से हटाया जा रहा है, तो सांप की अपादान संज्ञा होगी और अपादान पंचमी से उसमें पंचमी का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो क्या बन जाएगा, बालकम सर्पात वारयति। ठीक है, बालकम सर्पात वारयति। चलिए इसके उदाहरण और देखते हैं। बालक को अग्नि से हटा ले। वही फिर बात है, बच्चे को पता ही नहीं है हम कहाँ जा रहे हैं, जलेंगे या ना जलेंगे, उसको इतना बोध ही नहीं है, बोध नहीं हुए तो हटा ले। जब हटाने का प्रयोग है, किससे हटा ले ये देखना है हमें, अग्नि से हटा ले तो अग्नि में क्या हो जाएगी, अपादान संज्ञा हो जाएगी। ठीक है, बिल्कुल सीधे प्रयोग कर लेंगे, इसमें कुछ समझाने के लिए खास नहीं है। बालकम पावकात वारय, है ना। तो पावकात, अग्नि को पावक भी बोला जाता है, ये राम की तरह रूप चलते हैं, बहुत सरल है। मैं एक चीज और बताने का प्रयास करूंगा आपको, हमें शब्दकोश को ढूंढ ढूंढ के ऐसे शब्दों का प्रयोग करना सबसे पहले जो सरलतम हो, और सरलतम से फिर कठिनतम की ओर चलना है, सरल से कठिन की ओर। ऐसा नहीं पहले हम कठिन प्रयोग कर लें फिर सरल की तरफ चलें तो समस्या आना शुरू हो जाती हैं, फिर हमको उससे अब वही पराजय सोडा वाला इसमें सूत्र लगाना पड़ेगा, फिर हमें अध्ययन से ऊब होने लगती है और फिर अध्ययन हमको संस्कृत विशेष रूप से असहनीय हो जाती है, जिसको मन करता है कि छोड़ दें फिर भी छोड़ नहीं पाते। तो पावकात राम की तरफ रूप चलेंगे, तो इसलिए इसमें पंचमी का प्रयोग कर लिया है, बालकम पावकात वारय। उम्मीद है ये आपको समझ में आया होगा कुछ ना कुछ, ठीक है। चलिए, मित्र को पाप से रोकता है। अब रोकना हो रहा है, है ना, मित्र को मित्र ही रोकता है, मित्र शब्द लग रहा है तो मित्र के सिवा और तो कोई होगा नहीं, तो मित्र को मित्र पाप से रोकता है, तो पाप से रोक रहा है तो पाप की क्या हो गई, अपादान संज्ञा हो गई। मित्र की कर्म मित्रम पापात निवारयति, ठीक है। उम्मीद है ये आपको सही से समझ में आ गया होगा। आज मैंने दो सूत्रों को समझाया। आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।